शिक्षक साथियों नमस्कार। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि pm shri school के लिए आप अपने स्कूल की जानकारी pm shree portal पर किस प्रकार से फिलअप कर सकते हैं। इसकी पूरी प्रक्रिया की जानकारी सरल शब्दों में आपके बीच रखने का प्रयास कर रहा हूं। उम्मीद करता हूं कि हमारे Ujjwal Lakshya two point zero YouTube channel के अन्य वीडियो की तरह यह वीडियो भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल सिद्ध होगा। इस वीडियो में आगे बढ़ें इससे पहले आप सभी से विशेष रूप से विनम्र निवेदन है कि आप सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपके द्वारा किया गया लाइक हमारे चैनल को सपोर्ट देता है और आने वाले समय में इसी प्रकार से बेहतरीन वीडियो बनाने की प्रेरणा देता है। तो लाइक अवश्य कीजिएगा और यदि चैनल में नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा। तो चलिए अब बात करते हैं कि इस पर हमें कार्य किस प्रकार से करना है। तो सबसे पहले जो है आपको इस वेबसाइट पर पहुंचना होगा। इसके लिए अपने मोबाइल पर या कंप्यूटर में गूगल को ओपन कीजिएगा। उसके पश्चात यहाँ पर जो है आप pm shree का जो ऑफिशियल वेब एड्रेस है उसे टाइप कीजिएगा। इसके लिंक को जो है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर भी दे दूंगा, जिसे आप क्लिक करके सीधे यहाँ पर पहुँच जाएंगे। यहाँ पहुँचने के पश्चात आपके मोबाइल पर इस प्रकार से व्यू आएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं मेन्यू बार है, इसको जैसे टच करते हैं तो यहाँ पर होम, अबाउट अस और कॉन्टैक्ट अस लिखा हुआ है। यदि आपको इस वेबसाइट के बारे में जानकारी चाहिए तो आप अबाउट अस को क्लिक करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। लॉगिन करने के लिए क्या कीजिएगा, आप इसे जब नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर लॉगिन लिखा हुआ है। इसके ठीक नीचे नीले रंग में दो अलग अलग बॉक्स है, जिसमें जो नीचे वाला बॉक्स है उसमें लिखा हुआ है login for school user. इसी को आपको क्लिक करना है। जब आप क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से पेज सामने आएगा, जिसमें स्कूल लॉगिन लिखा हुआ है। यहाँ पर you dice code है, यहाँ पर mobile number of H M. तो आपको बता दें यहाँ पर सबसे पहले आप अपने स्कूल के you dice code को फिलअप करेंगे। उसके पश्चात यहाँ पर उसी मोबाइल नंबर को फिलअप करना है जो आपने you dice data plus भरते समय फिलअप किया था। तो चलिए मैं यहाँ पर मोबाइल नंबर भी फिलअप कर देता हूँ। मोबाइल नंबर फिलअप करने के पश्चात सेंड ओ टी पी को क्लिक करेंगे तो आपके उसी मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगा, उसे जो है आप यहाँ पर फिलअप कीजिएगा। लॉगिन करने के पश्चात आप इस पेज पर पहुँचेंगे, जहाँ पर ये जो है आपके स्कूल का डैशबोर्ड है। इसमें आपके स्कूल की सामान्य जानकारी दिखाई जाएगी। अब उसके पश्चात काफ़ी महत्वपूर्ण है यहाँ पर ऑरेंज कलर की पट्टी, जिसके अंदर देख सकते हैं तीन अलग अलग जानकारी है। जो पहला जानकारी है वो है ग्राम पंचायत स्तर पर एक लेटर जो है आपको बनवाना है और उस लेटर को जो है इसी वेबसाइट पर अपलोड करना है। तो वो लेटर कौन सा होगा, इसका फॉर्मेट यहाँ पर दिया गया है। इसे क्लिक करके आप वो लेटर डाउनलोड कर सकते हैं, फिर प्रिंट आउट करा लीजिएगा, फिर ग्राम पंचायत से उसको भरवाइएगा। इसी के साथ साथ प्रधान पाठक स्तर पर भी, प्रिंसिपल के स्तर पर भी एक लेटर बनवाना है, उसका फॉर्मेट यहाँ पर दिया गया है।
अब pm shree के लिए कौन कौन सी जानकारी स्कूल द्वारा चाही गई है, इसकी जानकारी फिलअप करने के लिए एक सैम्पल फॉर्म दिया गया है, अर्थात जो आप ऑनलाइन फिलअप करेंगे वही जानकारी सैम्पल फॉर्म में है। तो आप क्या कीजिएगा, सैम्पल फॉर्म को जो है आप डाउनलोड करके प्रिंट आउट कर लीजिए। इसमें जानकारी को आप पेन से भर लीजिए। उसके बाद आप वन सिटिंग में जो है ऑनलाइन डाटा को अपलोड कर सकते हैं। ठीक है, अब उसके पश्चात आगे बढ़ते हैं। जब ये पूरे काम कर लेंगे उसके बाद फिर से लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के पश्चात इस पेज पर आना। यहाँ पहुँचने के पश्चात देख सकते हैं स्कूल समरी दिया गया है। तो इसमें जो है सेक्शन वाइज अलग अलग जानकारी फिलअप करना है। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर मेरा कंप्लीटेड दिखाई दे रहा है। पहला जो सेक्शन है सेक्शन ए, वो कंप्लीटेड है, अर्थात मैंने इसको फिलअप कर दिया है। जिस डेट को फिलअप किया है वो यहाँ पर शो भी हो रहा है। बाकी जो जानकारी है not started दिखाई दे रहा है। जब आप पहले बार ऑन करेंगे तो यहाँ पर हर चीज़ जो है not started रहेगा। आप क्या कीजिएगा, इसके नीचे जाएंगे तो यहाँ पर प्रोसीड का ऑप्शन है, इसे आप क्लिक कीजिएगा। जैसे आप प्रोसीड को क्लिक करते हैं यहाँ पर सेक्शन वाइज जानकारी सामने आ जाती है। अब जब जानकारी को फिलअप कर लेंगे तो इसी प्रकार से राइट टिक लग जाएगा। चूँकि मैंने सेक्शन ए को बस फिलअप किया है इसलिए इसमें राइट टिक है, बाकी में देख सकते हैं क्रॉस है। अब उसके पश्चात क्या कीजिएगा, यहाँ सबसे पहले सेलेक्ट करने के पश्चात यहाँ पर जानकारी चाहिए गई है, जो जो प्रश्न है उसको पढ़िएगा और आपके स्कूल के लिए यदि वह लागू होता है तो यस और लागू नहीं होता है तो नो को क्लिक करके आगे बढ़िएगा। जैसे आप पूरी जानकारी को सेक्शन वन का भर लेंगे उसके पश्चात नीचे में देखेंगे सेव का ऑप्शन है। जब आप इसको सेव कर लेंगे उसके पश्चात सेक्शन बी पर जाइएगा। सेक्शन बी पर जब जाएंगे तो वहाँ पर भी इसी प्रकार की कुछ जानकारी पूछा गया है, उसमें भी आप यस या नो में जानकारी को फिलअप कीजिएगा। इस प्रकार से आप सेक्शन वाइज पूरी जानकारी को इसमें फिलअप करते जाएंगे। और एक विशेष बात, जब भी आप एक सेक्शन को फिलअप करें उसके बाद सेव को अवश्य क्लिक करें, इससे वह सुरक्षित हो जाएगा। यदि आप सेव को क्लिक नहीं करेंगे तो आपका मेहनत व्यर्थ चले जाएगा। तो आप जो है सेव को अवश्य क्लिक कीजिएगा। आप जैसे ही प्रत्येक सेक्शन को फिलअप कर लेंगे आप देखेंगे हर सेक्शन के जो लेफ्ट साइड में एक हरी पट्टी है उसमें राइट का जो है निशान आ गया है, इसका मतलब आपने इसको फिलअप कर दिया है। जब आप सभी सेक्शन को फिलअप कर देंगे उसके पश्चात यहाँ पर देख सकते हैं सेव करने के नीचे प्रीव्यू का एक ऑप्शन आ रहा है, इसे आप क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप प्रीव्यू को क्लिक करेंगे आपने अपने स्कूल की जो भी जानकारी इस पोर्टल पर अपलोड किए हैं उसका पूरा डिटेल यहाँ पर सामने आ जाएगा।
इसके साथ ही साथ सेक्शन के अनुसार से आपके स्कूल का कितना नंबर बन रहा है वो भी यहाँ पर टोटल दिखाई देगा ऑटोमेटिक। जैसे कि देख सकते हैं पहला जो सेक्शन था उसमें टोटल पंद्रह प्रश्न थे, तो पंद्रह प्रश्न में से हमने सभी का जानकारी फिलअप किया और उसके पश्चात सत्ताईस में से अट्ठारह नंबर हमारे स्कूल को प्राप्त हुआ है। इसी प्रकार प्रत्येक सेक्शन का दिखाएगा और लास्ट में जो है पूरे सेक्शन का टोटल दिखाई देगा। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर ग्रैंड टोटल जो है एक सौ चवालीस नंबर का, अर्थात जो प्रश्नावली था वो एक सौ चवालीस नंबर का था। एक सौ चवालीस में से एक सौ सात प्राप्त हुआ है, इसका मतलब चौहत्तर दशमलव तीन एक प्रतिशत प्राप्त हुआ है। इस प्रकार से यहाँ तक जानकारी फिलअप करने के पश्चात आपको अब कुछ फ़ोटो जो है इस पोर्टल पर अपलोड करना है। कौन कौन सा फ़ोटो अपलोड करना है ध्यान से देखिए। यहाँ पर देख सकते हैं चार प्रकार की जो फाइल है आपको अपलोड करना है। पहला फ्रंट इमेज, दूसरा बैक इमेज, तीसरा पंचायत का जो लेटर है और चौथा जो है प्रिंसिपल के द्वारा जो लेटर बनाया गया। ठीक है, तो इसमें देख सकते हैं फ्रंट इमेज। फ्रंट इमेज का अर्थ यह है कि सामने का फोटो, तो आपके स्कूल का जो फ्रंट व्यू है उसका एक फ़ोटो खींच लीजिएगा और उसमें अपलोड कीजिएगा। ध्यान रखेंगे कि जो फ़ोटो का साइज है वो दो सौ के बी से ज़्यादा ना हो। तो फ़ोटो के साइज़ को हम कम कैसे करेंगे, इसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो काफ़ी पहले बनाया है, उसको आप देख लीजिएगा, वो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। इसी प्रकार से जो भी फ़ोटो यहाँ पर पीछे का खींचेंगे उसकी जो अधिकतम साइज़ है वो दो सौ के बी होना चाहिए। अब इसी के साथ साथ आपने पंचायत स्तर पर जो लेटर तैयार करवाया उसका भी फ़ोटो खींच करके यहाँ पर अपलोड करना है। उसके पश्चात देख सकते हैं यहाँ पर प्रिंसिपल का जो लेटर है, प्रिंसिपल द्वारा जो लेटर तैयार किया गया है उसको फिलअप करना है। तो इसमें संस्था के प्राचार्य के द्वारा ही बनाया गया फोटो लेटर को इसमें अपलोड करना है। देखिए यहाँ पर जब आप फ़ोटो को अपलोड कर लेंगे उसके पश्चात अगला जो टैब है उसको ध्यान से देखते हैं। यहाँ पर स्कूल डिक्लेरेशन है। चूँकि मैंने यहाँ पर फ़ोटो अपलोड नहीं किया है, थोड़ा सा मेरा काम बचा है, इसलिए आगे के ट्यूटोरियल के लिए मैं एक पी डी एफ का सहारा ले रहा हूँ। पी डी एफ में भी यह सब जानकारी है। अब इसी पेज को मैं पी डी एफ में ओपन कर रहा हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं जो पी डी एफ जो जानकारी उस पोर्टल पर था मैंने पी डी एफ पर भी ओपन कर दिया। आपको क्या करना है, यहाँ पर एक प्रश्न पूछा गया है कि आपको ऐसा क्यों लगता है कि आपके स्कूल को पीएम श्री स्कूल के लिए चुना जाना चाहिए। तो इसका जो सटीक कारण है आप सौ से दो सौ शब्दों में टाइप करके जो है यहाँ पर पेस्ट कर दीजिएगा या फिर डायरेक्ट यहाँ पर टाइप कर लीजिएगा। ठीक है, टाइप करने के पश्चात यहाँ पर आप सेव बटन को क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सेव करेंगे यह सेक्शन सभी डेटा को सफलतापूर्वक सेव कर लेगा। उसके पश्चात निम्न संदेश दिखाई देंगे, इस प्रकार से एक संदेश आएगा, देख सकते हैं ये सब। ठीक है, उसके पश्चात अब आता है फाइनल सबमिट करने की बारी। तो फाइनल सबमिट करने की प्रक्रिया क्या होगी, जब आप पूरी जानकारी को फिलअप कर देंगे, एक बार जब उपयोगकर्ता सबमिट पर क्लिक करता है तो यह जो है ओ टी पी के लिए पूछेगा। अर्थात जब आप सबमिट को क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो सबमिट का ऑप्शन आ रहा है देख सकते हैं इस जगह पर, इस जगह पर जब सबमिट का ऑप्शन आ रहा है, इसे जब आप क्लिक करेंगे तो इसमें ओ टी पी के लिए पूछेगा। ओ टी पी डालने के लिए यूजर के रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक मैसेज आएगा, ठीक है, मैसेज आ जाएगा। उसके पश्चात जैसे आप ओ टी पी को दर्ज करेंगे फाइनल सबमिशन हो जाएगा। यहाँ पर एक बात लिखी गई है कि यह एक चेतावनी देगा कि एक बार जमा किए गए फॉर्म को बदला नहीं जा सकता है और यह फ्रीज हो जाएगा। उपयोगकर्ताओं को अंतिम सबमिशन से पहले सभी डेटा की जांच करने और पी डी एफ प्रारूप में जमा किए गए विवरण को सेव करने की आवश्यकता है। तो इस प्रकार से हमने सरल शब्दों में आपके बीच इसकी पूरी जानकारी को रखने का प्रयास किया। यह वीडियो आपको कैसा लगा, कितना महत्वपूर्ण रहा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। नमस्कार।